Hello everyone, welcome back to Rankers class 9 10th and NTSE channel. This is Kunal. तो भाई आज हम लोग Term-1 क्लास टेंथ के बारे में बात करने वाले हैं कि आपके एग्जाम्स आखिर कब हो रहे हैं, क्या पैटर्न है, क्या क्या स्ट्रेटजीज आपको फॉलो करनी चाहिए, क्या एक राइट पाथ होगा, क्या एक राइट पाथ होगा उसको सॉल्व करने के लिए, चीज़ें अटेम्प्ट करने के लिए, प्रॉब्लम्स को और तैयारी करने के लिए। तो लास्ट तक वीडियो जरूर देखना। अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ऐसी ही कुछ बढ़िया और यूजफुल चीज़ें आपके लिए हम लाते रहते हैं। आप जाके पिछली वीडियोस को चेक कर सकते हो, ठीक है। तो आज भाई हम टोटली बात करेंगे Term-1 के बारे में, क्लास टेन, ठीक है। इसमें अब फोर्टी टू फोर्टी दिखाने का क्या मतलब है भाई कि आपका टारगेट देखो यही होना चाहिए, क्योंकि जब आपके पास देखो पहले क्या होता था, हमें 80 मार्क्स का टारगेट मिलता था। साइंस की बात कर रहा हूं मैं, यहाँ किसकी बात करने वाला हूं, तो मैं यहाँ बात करने वाला हूं साइंस के बारे में, ओके। तो साइंस के बारे में पूरी बात चलेगी यहाँ। 40 आउट ऑफ 40 आपका टारगेट होना चाहिए इस बार जो Term-1 का एग्जाम आपका होने वाला है, ठीक है। अब देखो ध्यान से, अब काफ़ी हर एस्पेक्ट्स के बारे में हम बात करेंगे। पहली चीज़ जो क्लियर है यहाँ पे कि हर एस्पेक्ट्स के बारे में बात करेंगे कि भैया एमसीक्यू है तब कितना बेनिफिशियल होगा हमारे लिए, या फिर अगर हमारा फुल पैटर्न होता, सब्जेक्टिव होता, तब कितना बेनिफिशियल होता हमारे लिए, ठीक है। तो सारी चीज़ों पे बात करेंगे, बस एक छोटी सी मोटिवेशन से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अगर आप भाई तैयारी कर रहे हो अभी, तो सबसे छोटी सी एक लाइन मैंने पिक करी है, our greatest weakness है ना, lies in giving up. Thomas Alva Edison का नाम आपने सुना ही होगा भाई, अल्फा एडिसन, ठीक है, सॉरी आपने नाम तो इनका सुना ही होगा। सिंपल सी बात मैं यही कहना चाह रहा हूं आप लोगों से, आप कोई भी बच्चा हो यार, इवन आप किसी भी फील्ड में तैयारी कर रहे हो, कहीं पे भी, बस एक लाइन आपके माइंड में हमेशा होनी चाहिए कि हमारी सबसे बड़ी कमजोरी क्या है, जब हम गिव अप कर देते हैं। अगर आप कभी भी गिव अप नहीं करते हो तो आप कोई भी काम हो, कोई भी चीज़ हो, हर एक चीज़ बढ़िया से करते हो और यूजफुल और इफेक्टिव प्रोडक्ट वहाँ से प्रोडक्टिविटी आपकी निकल के आती है। क्लियर? तो आपको यहाँ से अब स्टार्ट करते हैं भाई टर्म्स को समझना। तो अभी इस बार जो हमारा सिलेबस है, ठीक है, क्लास टेंथ का जो सिलेबस है, जो भी एग्जाम है आपका, वो क्या है, बोर्ड वाला दो हिस्सों में बट चुका है। कितने कितने, पहला हिस्सा क्या हो चुका है आपका, Term-1 हिस्सा हो चुका है, और दूसरा क्या हो चुका है, Term-2, ठीक है। साइंस की बात कर रहे हैं, लगभग सिक्स चैप्टर आपके कि, किस में है भाई, सिक्स चैप्टर Term-1 में है और सेवन चैप्टर आपके किस में है, Term-2 में है। अब देखो बात ये हो गई है भाई कि अब पैटर्न आपका टोटल हो गया है क्या, एमसीक्यूज है ना, Term-1 भी और Term-2 भी एमसीक्यूज हो गया है। तो ध्यान से समझिएगा, पहले तो आपके एग्जाम बोर्ड एग्जामिनेशन जो होती थी, बोर्ड की एग्जामिनेशन, वो क्या हो गई है, दो हिस्से में बट गई है। अब इसके देखो दो फायदे भी हैं और नुकसान भी हैं, ये भी समझ जाना, ठीक है। फायदे की पहले बात करते हैं, नहीं पहले नुकसान की बात कर लेते हैं भाई। आपका माइंड देखो डाइवर्ट हो जाएगा। जो बच्चे कंपटीशन की तैयारी कर रहे थे उनके लिए कोई बेनिफिशियल नहीं, ठीक है, उनके लिए कोई बेनिफिट नहीं, आपको तो पूरा ही पढ़ना है। ऐसा नहीं कि आप पहले ये पढ़ोगे बाद में वो पढ़ोगे, आपको तो पूरा पढ़ना, आपको नाइन्थ प्लस टेंथ पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो आपके लिए बहुत ज़्यादा ये होगी भाई कि टफनेस बढ़ जाएगा, ठीक है। पहली चीज़ क्या है कि आपका लेवल बढ़ जाएगा, क्या कंपटीशन लेवल, क्योंकि जब आप बोर्ड के लिए भी वही तैयारी कर रहे हो और कंपटीशन के लिए भी वही तैयारी कर रहे हो, तो ऐसे कितने बच्चे होंगे जो सिमिलर पैटर्न पे तैयारी कर रहे होंगे, तो आपको कंपटीशन बढ़ जाएगा, पहली चीज। दूसरी चीज क्या है भाई कि लेवल ऑफ क्वेश्चंस भी बढ़ेंगे, इस बार पक्का चांसेस है कि लेवल ऑफ क्वेश्चंस भी बढ़ने वाले हैं, ठीक है, लेवल ऑफ प्रॉब्लम्स भी बढ़ने वाले हैं। एक बात, इस बात को जरूर समझ लेना कि ये रही आपकी क्या भाई डीमेरिट, जब एमसीक्यूज आए हैं आपके टफनेस बढ़ेगा और कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा बढ़ने वाला है, इसको माइंड में ज़रूर आप लोग रखिएगा, ठीक है। अब दूसरी चीज़ भाई जो फ़ायदे की बात करते हैं, एमसीक्यूज लाने का मतलब, ठीक है, आगे और भी चीज़ें करेंगे क्या क्या है। पहले फ़ायदे की बात करते हैं। अब फ़ायदे की बात में ये है भाई कि आपको सिलेबस दो हिस्से में पढ़ना है, ठीक है। अगर कॉम्पिटिशन में हो, ठीक है, कंपटीशन जो पहला हिस्सा बताया था उसके दो पहलू हैं, अगर दोनों पहलू से सोचोगे एक तरफ से नुकसान मिलेगा तुम्हें, एक तरफ से क्या मिलेगा, फायदा मिलेगा, तो दोनों से सोचना है। अगर पहले बात सोचे भाई तो हमें क्या करना है, पहले एक हिस्सा क्या करना है, एक हिस्सा आपका दिसंबर के पहले पढ़ लेना है और एक हिस्सा क्या पढ़ना है, दिसंबर के बाद पढ़ना है। तो आपके लिए तो बेस्ट है भाई, आपका एग्जाम कब है, कब है NTSE वालों, कब है आपका एग्जाम, फर्स्ट टेस्ट तो आपका दिसंबर में है, है ना। तो एक चीज कि भाई क्या आपके पास नुकसान वाले में ध्यान समझना कि बोर्ड का भी प्रेशर है प्लस NTSE का भी प्रेशर है उसी टाइम, नुकसान ये हो गया आपका। अब फायदे वाली बात क्या होगी कि आप NTSE की तैयारी कर रहे हो, कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, कंपटीशन वाले बच्चों के लिए बेनिफिशियल होने वाला है इस बार का ईयर। क्यों? क्योंकि आप पहले से ही एमसीक्यूज की प्रैक्टिस कर रहे हो और आप पहले से ही पूरा चैप्टर पढ़ रहे हो, तो आपको ऑलरेडी तैयार है वो हिस्सा। बट जो बच्चे अभी आ, मतलब बोर्ड के लिए ही सिर्फ तैयारी कर रहे हैं उनके लिए कैसे बेस्ट है, आपका सिलेबस दो तरीके से डिवाइड हो चुका है। तो छः महीने क्या करने हैं आपको, सिक्स मंथ में हाफ सिलेबस पढ़ के जम के अच्छे से तैयारी करके दे देना है, ठीक है। पहले क्या होता था, फुल सिलेबस आपको पूरे साल में पढ़ना होता था, तो ज़्यादा चीज़ें क्या करनी पड़ती थी, रिमेंबर करनी पड़ती थी। बट अभी आधा पढ़ो, एग्जाम दे के हटाओ उसको, फिर आधा पढ़ो, एग्जाम दो, फिर जाके अपनी चीज़ें अच्छे से परफॉर्म करो, ठीक है। तो कम पढ़ाई के साथ ज़्यादा प्रोडक्टिविटी आप निकाल पाओगे हर छः महीने पे, तो एक बेनिफिशियल ये भी है मेरे हिसाब से, ठीक है। तो बाकी अब कुछ अदर फैक्टर्स पे बात करेंगे, बट आगे धीरे धीरे देखते हैं भाई। अवेलेबिलिटी ऑफ टाइम की बात करते हैं, तो लगभग आपके पास कितने हैं भाई, थ्री मंथ्स है। लगभग आपके पास क्या है, थ्री मंथ्स है Term-1 के लिए, Term-1 के लिए। अब सिलेबस की चलो बात कर लेते हैं भाई। केमिस्ट्री की अगर बात करें, पहले केमिस्ट्री की बात कर लेते हैं, तो इसमें आपका क्या आएगा, chemical reactions and equation, chemical reactions and equations आएगा फर्स्ट टर्म में, ठीक है। और क्या आएगा, acid base and salt, acid base and salt आएगा। इसके बाद क्या आएगा, मेटल वाली चीजें आएंगी भाई, मेटल से रिलेटेड जो चैप्टर है आपका। अब फिजिक्स की बात करो, फोर्थ चैप्टर आ जाएगा, लाइट आ जाएगा आपका। फिफ्थ चैप्टर क्या आ जाएगा, ह्यूमन आई आ जाएगा, ठीक है, ह्यूमन आई। तो ये रही क्या आपकी पांच चैप्टर है। छठवां चैप्टर क्या है भाई, लाइफ प्रोसेस। आपके पास टोटल छह चैप्टर हैं और महीने हैं कितने, तीन। आपके पास टोटल छह चैप्टर हैं, महीने हैं तीन। अब ध्यान से समझो, छह को तीन में अगर तुम डिवाइड करना चाहो, छह को तीन में डिवाइड करना चाहो तो कितने आसानी से तुम कर सकते हो। और एक चीज, एक चीज इसमें आपके लिए वो चीजें नहीं रटनी है कि तुम्हें थ्योरी रट के जाना है कि नहीं, मुझे वहां एक्सप्लेन भी करना है, ठीक है, वो काम नहीं करना है। अब हमें, हमारे लिए आसानी है क्या कि अपने पास क्या होने वाला है, चार ऑप्शन होगा जिसमें से एक क्या होगा, सही होगा कोई ना कोई। अब पहले वाली कहानी नहीं करनी है कि आपको एक्सप्लेनेशन देना है जाके कि ये अगर प्रॉब्लम है तो आपको राइटिंग भी करना है, वो कहानी नहीं करनी है। एक बार कॉन्सेप्ट समझ गए, आगे की कहानी खत्म। उसको लिखने के लिए लर्न नहीं करना है, लर्न वाला तुम्हारा टाइम बचेगा। लर्न करने के लिए भाई बहुत ज़्यादा टाइम यूज हो जाता था हमारा। तो देखो आपके पास कितने भाई, टोटल छह चैप्टर हैं। अगर तुम चाहो, अगर तुम चाहो तो टेन डेज यहाँ स्पेंड करो, टेन डेज यहाँ स्पेंड करो, टेन डेज यहाँ स्पेंड करो, तो केमिस्ट्री वन मंथ, वन मंथ में आपकी प्रिपेयर हो सकती है। और टेन टेन डेज यहाँ पे अगर स्पेंड करो, आपका टेन डेज का चैप्टर नहीं है ये, फाइव डेज का, बट मान लो सब में मैं टेन डेज इक्वल दे दे रहा हूँ आपके लिए। टेन डेज का मान लो तुम अगर एवरेज लेके चलते हो, फिर भी तुम दो महीने में पूरा सिलेबस अच्छे से पढ़ सकते हो, जबकि आपके पास अभी टेन डेज अगस्त वाला एक्स्ट्रा है, है ना, अभी टेन डेज अगस्त वाला एक्स्ट्रा है। लगभग दस दिन में तुम आराम से कर सकते हो। एटलीस्ट आपने एक बार तो चीज़ें पढ़ी होंगी। अभी की स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए उसके ऊपर मैं बात कर रहा हूँ। अवेलेबिलिटी ऑफ टाइम क्या आपके पास थ्री मंथ्स हैं लगभग Term-1 के लिए, जिसमें से दो महीने आप क्या कर सकते हो, एक बार कंप्लीट स्टडी जो स्टार्टिंग में आप स्टडी करते हो, और क्या कर सकते हो, वन मंथ अपना यूज कर सकते हो किसके लिए, रिवीजन के लिए। ये मेरे अकॉर्डिंग प्लान है भाई, और ये बेस्ट है क्योंकि आप जानते हो परफॉर्मेंस हम कब दिखाते हैं अपनी परफॉर्मेंस, जब हम पढ़ाई समय से करके रिवीजन भी समय से खत्म कर लेते हैं। किसी भी कंपटीशन एग्जाम की बात कर रहा हूं मैं बेटा, ध्यान से समझना, हर बच्चा जो नहीं परफॉर्म कर पाता उसकी दो रीजन होते हैं, या तो वो पढ़ने में कमजोर है या तो उसका सिलेबस ही नहीं खत्म हुआ है। दोनों चीजें भाई, दो ही एस्पेक्ट्स हैं। आप अगर सोचोगे तो या तो वो सिलेबस ही नहीं कर पाया, दूसरी बात वो टाइम से ही नहीं कर पाया, ठीक है, दूसरी चीज उसको आता ही नहीं है, पढ़ रहा है उसको समझ में नहीं आ रहा। तो आप उस, वो, उस टाइप के तो बंदे हो नहीं कि आप पढ़ रहे हो आपको समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि चैनल पे रिस्पॉन्स दिखता है, है ना। तो आप उस टाइप के बंदे बनो कि जिसको समय से पहले सिलेबस करेगा और समय से पहले क्या है, जो बेस्ट मैं बता रहा हूं स्कोर लाने के लिए, स्कोर प्रोड्यूस करने के लिए, वो क्या है, रिवीजन। आपको रिवीजन प्रॉपर तरीके से करना पड़ेगा। अब आगे क्या क्या इसमें करना है वो सारी चीजें मैं आगे बताऊंगा, ठीक है। अब पेपर का पैटर्न देखो ध्यान से, मैं फिर से एक्सप्लेन करूंगा यहां से एमसीक्यूज लाने का मतलब क्या है। पेपर का पैटर्न क्या है भाई, एमसीक्यूज। पहले क्या होता था, सब्जेक्टिव। अब बेनिफिट्स क्या है इसके, ध्यान से समझो। बेनिफिट्स में अगर देखोगे तुम, तुम्हारी एक्सप्लेनेशन क्या हो गई है, तुम्हें क्या करना है, एक्सप्लेनेशन खत्म है, है ना, एक्सप्लेनेशन खत्म है। और क्या करना है भाई, तुम्हारे पास चार ऑप्शंस हैं, चार ऑप्शंस हैं, है ना, चार ऑप्शंस हैं जिसमें से सिर्फ एक करेक्ट होगा। तो आप मोस्टली जब प्रैक्टिस करोगे, जब आप हैबिचुअल बनोगे इस टाइप के प्रॉब्लम से, नॉर्मली हम जब पढ़ते आते हैं तो हमारी हैबिट क्या है, हम पढ़ के गए, कुछ अपने लैंग्वेज में कुछ एक्स्ट्रा इधर उधर से लिख देते हैं चीज़ें और हम मार्क्स पा भी जाते हैं। बट यहाँ पे आपके पास चार ऑप्शन है और तुम्हें एक सेलेक्ट करना है, ये बहुत ही डिलेमा वाला काम है, ठीक है, तुम्हें फंसाया जा रहा है एक तरीके से, बट तुम्हें अभी से प्रिपेयर कराया जा रहा है बेटा। ये Term-1 Term-2 कराने का क्या मतलब है, आपको प्रिपेयर कराया जा रहा है किसके लिए, आगे के कॉम्पिटिशन्स के लिए। तो you must follow these steps, है ना, टू प्रिपेयर योरसेल्फ। ये चीज अपने माइंड में रखें। आपको चार ऑप्शन है, ये देखो अब मैं इजी वाले अभी फैक्टर की बात कर रहा हूं, तो पहली चीज एक्सप्लेनेशन खत्म हो गई आपकी। दूसरी चीज, चार ऑप्शन से एक करेक्ट है, इसके दो पहलू है। पहले तो अगर चारों चारों में से तीन में से एक गलत लग गया तो कहानी खत्म, या तो एक करेक्ट लग गया तो कहानी सही। अब इसमें चार ऑप्शंस में कुछ प्रॉब्लम्स आपके ऐसे भी आएंगे जो गेसिंग से भी लग सकते हैं, ठीक है। अभी दोनों पहलू की बात करूंगा भाई, आ, वो वाली भी अभी स्टार्टिंग में बस बेसिक बेसिक बात हमने करी थी। यहाँ पे अब देखो गेसिंग भी आपके साथ लग जानी है, प्लस कुछ कॉमन सेंस भी, कॉमन सेंस से भी कुछ आपके क्वेश्चंस लग जाएंगे, ठीक है, कॉमन सेंस से भी कुछ चीज़ें लग जाएंगी, प्रॉब्लम्स लगने लगेंगे आपको। तो इतनी सारी आपकी बेनिफिट्स हैं। और क्या बेनिफिट्स है भाई, आपके पास एमसीक्यूज पेपर पैटर्न तो है, ठीक है, पैटर्न तो है, आपकी परफॉर्मेंस क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। मैं ये गारंटी दे रहा हूं आप लोगों को, परफॉर्मेंस बढ़ने वाली है, ये गारंटी है। बस जो चीजें मैं बताऊंगा उसको आगे करते जाना है, परफॉर्मेंस डेफिनेटली बढ़ेगी। और NTSE वालों तुम्हें तो टेंशन लेना ही नहीं, तुम तो परफेक्ट जा रहे हो, बस इसी फ्लो में जाते रहो। अब देखो डीमेरिट्स की बात करते हैं भाई। डीमेरिट्स की बात अगर करते हो, देखो हमें हैबिट किसकी होती है भाई, हैबिट होती है किसकी, एक्सप्लेनेशन करने की, ठीक है, एक्सप्लेनेशन करने की। अब यहाँ पे एक्सप्लेनेशन वाली बात समझो, एक्सप्लेनेशन में क्या आता था हमें, देखो चीजें एक बार हमने पढ़ लिया, अब हमारे माइंड में वो चीज बैठ गई, अब उस पर रिलेटेड कोई भी थ्योरेटिकल पार्ट आया मैंने बता दिया। अब तुम्हें थियरी यहाँ नहीं पूछेगा, मैं पहले बता रहा हूँ, ये नहीं पूछेगा कि एम्पियर किसकी यूनिट है, ये आपसे कभी नहीं पूछी जाएगी। अब इसमें अभी आगे पूरी बता रहा हूं मैं, ठीक है। तो थियरी वाला पार्ट अगर आता था तो हम थोड़ा बहुत how define current, ये सारे एक छोटे छोटे क्वेश्चंस आपको मार्क्स दिला देते थे, बट वो क्या होंगे अब हट जाएंगे, वो क्या होंगे हट जाएंगे। तो एक्सप्लेनेशन वाला टर्म आपके लिए खत्म हो गया है, ये डीमेरिट भी है एक तरीके से, मेरिट भी है। टाइम बचाएगा बट टाइम तो आपको प्रॉपर दिया जाएगा प्रॉब्लम में। दूसरी चीज भाई क्या आती है, that is कि एमसीक्यूज में आपका कंपटीशन बहुत ही अच्छे से बढ़ने वाला है। कंपटीशन कंपटीशन कैसे बढ़ने वाला है ध्यान से समझो। अभी 40 मार्क्स का पेपर आपका क्या आने वाला है भाई, Term-1 का 40 मार्क्स का, ठीक है, 40 मार्क्स का Term-1। अगर एक एवरेज बच्चा भी, अगर एक एवरेज बच्चा भी अच्छे से पढ़ लेता है, फुल सिलेबस को कर लेता है, तो वो 30 मार्क्स तक तो आराम से पहुंच ही सकता है, 30 मार्क्स तक तो आराम से पहुंच सकता है। अगर एवरेज बच्चा नॉर्मल चीज़ें भी पढ़ लेता है, नॉर्मल बुक्स को भी कर लेता है, तो एवरेज वहां तक वो ज़रूर पहुंच जाएगा। बट अब तुम्हें फाइट कितने मार्क्स के लिए करना है, तो जो बचे हुए 10 मार्क्स हैं उसके लिए अब अपने को क्या करना है भाई, फाइट करना है। तो कंपटीशन कहाँ इंक्रीज होगा, बाकी के 10 मार्क्स के लिए। तो आपकी प्रिपरेशन इस हिसाब से होनी चाहिए कि इस 10 मार्क्स के लिए ही आपको फाइट करना है, ये तो सबके खाते में आना ही आना है। अगर नॉर्मल पढ़ने वाला बच्चा होगा तो 30 मार्क्स आपके खाते में आने ही आने, बाकी के 10 मार्क्स के लिए आपको फाइट करना पड़ेगा और you have to, है ना, आपको करना भी है और करना भी चाहिए, क्योंकि आप अगर सीरियस हो। देखो दो चीज़ें यार आपके पास दो टर्म्स में डिवाइड किया गया है। पहले टर्म पे हम पूरी जान लगा देंगे because कोई भरोसा नहीं कि अगले वाले में क्या चीज़ें होने वाली है क्या नहीं होने वाली है, तो अभी इस पे पूरा जोर लगा दो, ठीक है। और भाई इसके बाद एक फैक्टर की और बात करें, ठीक है, एक फैक्टर की अगर और बात करो आप, तो आपकी क्वेश्चंस जो होंगे, क्वेश्चंस वो क्या होंगे, थोड़ी सी हार्ड आने की प्रोबेबिलिटी है। क्यों है? क्योंकि देखो अब वो चीज़ें आपसे नहीं पूछी जाएंगी कि एम्पियर वाले रिलेटेड, या फिर आपसे पूछ दिया जाए कि मान लो आ, कोई बेसिक ले लो कि तुमसे बोल दिया जाएगा कि लो ये हमारी इमेज फॉर्मेशन करा के दिखाओ, इमेज फॉर्मेशन तुम रट लिए थे लेंस का, है ना, और तुम्हें अब ड्राइंग आती है तुम बना के दिखा दिए। अब तुमसे मोस्टली क्या पूछा जाएगा, न्यूमेरिकल पार्ट पूछा जाएगा। तो अभी से अपने माइंड में क्या रखना है आपको कि प्रैक्टिस वाली चीज़ें ज़्यादा रखनी है, लर्निंग कैपेबिलिटी को थोड़ा कम करो कि मैं रट्टा मार के या फिर ये वाली चीज़ें करके चला जाऊंगा तो अच्छे से स्कोर पा जाऊंगा, वो वाली कैपेबिलिटी हटाओ और क्या, क्या करना है आपको, न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस करना स्टार्ट करो। तो टफनेस बढ़ने की वजह से थोड़ी सी प्रैक्टिस भी करनी है और इजी फैक्टर भी मैंने बताया कि घटेगा, ठीक है, ऐसा नहीं, दोनों चीज़ें। तो एवरेज दोनों क्या करेंगे, एक दूसरे को बैलेंस भी करेंगे। अगर आप थोड़ा सा सीरियसनेस पढ़ाई करते हो तो डेफिनेटली अच्छा स्कोर करोगे। और लिख के माइंड में अपने आप को रखना है कि आपको प्रिपरेशन कितने के लिए करनी है, तो बस इस 10 मार्क के लिए करनी है जो सबके लिए हार्ड होने वाला है, जो 10 मार्क्स आपका रिमेनिंग। 30 तो सारे बच्चे कर जाएंगे भाई, जो एवरेज बच्चे होंगे वो 30 मार्क्स कर ले जाएंगे, बस बचा 10 मार्क्स क्या है, यहीं पे आपको फाइट करना है। 30 तो आप कर ले जाओगे, ये डेफिनेटली है, ठीक है, ये गारंटी है आपकी कि ये कर ले जाओगे तुम, थोड़ा सा भी अगर सीरियस हो गए तो। तो तुम्हें 10 के लिए फाइट करना है, इसके लिए माइंड में रख लो अपनी चीज़ें कि तुम्हें क्या पढ़ना है, थोड़ी सी डीप पढ़नी चीज़ें और मोस्टली आपको प्रैक्टिस वाली चीज़ें पढ़नी है, ठीक है।
अब बुक्स के लिए देखो पहले आपको सीक्वेंस क्या रखना है। बुक्स के लिए सबसे पहले जो बेसिक बात है भाई, सीबीएसई हमेशा रिकमेंड यही करता है और यही आपको पढ़ाता है, पढ़ाया भी जाता है। तो आपको सबसे पहले करना है भाई एनसीईआरटी, उसके उसके बाद ही आपको कहीं जाना है, ठीक है, उसके बाद ही कहीं जाना है आपको। ये आप कर लोगे, अब आपका पैटर्न हो चुका है ऑब्जेक्टिव और आपके पास है टोटली सारी चीज़ें सब्जेक्टिव, ठीक है। तो ऐसा मत सोचना कि ये हेल्प नहीं करेगा। एक बार अगर कॉन्सेप्ट पढ़ लेते हो तो उसके बाद तुम्हें ऑब्जेक्टिव चीज़ें आराम से लग जाती हैं, क्योंकि आगे NTSE या फिर किसी भी कंपटीशन एग्जाम की अगर तुम तैयारी कर रहे होगे तुम्हें ये आइडिया जरूर लग गया होगा कि बस कॉन्सेप्ट अगर पढ़ लो, ऑब्जेक्टिव आता है तो आसानी हो जाती है अपने लिए उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। तो आपको पहला काम एनसीईआरटी सारे सब्जेक्ट की अच्छे से रीडिंग कर लेनी है, इंपॉर्टेंट चीज़ों को नोट कर लेना है, शॉर्ट नोट्स बनाते हुए चलना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। शॉर्ट नोट्स और जितने भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं उनको शॉर्ट नोट्स के बजाय यहाँ रखना है अपने दिमाग में आपको हमेशा, ठीक है। प्रॉपर रिवीजन जो मैंने बताया पीछे कि प्रॉपर रिवीजन करते रहना ये ज़्यादा जरूरी। तो पहले ये करोगे, इसके बाद आपके पास जो भी हेल्प बुक्स हैं, है ना, हेल्प बुक्स हैं, आप उनको ज़रूर पढ़ लें एक बार, क्योंकि आपके पास एक चीज़ जो ज़्यादा रिक्वायरमेंट है वो क्या, डीप नॉलेज। डीप नॉलेज नहीं रहेगा तो आप परेशानी में फंसने वाले हो। तो डीप नॉलेज ज़रूर चैप्टर का लें आप पहले, आप फिर किसी की वीडियोस देख सकते हो, ठीक है, वीडियोस देख सकते हो आप यूट्यूब पे, या फिर हेल्प बुक का सहारा लेके अपनी नॉलेज को पूरा डीप रखो कि जो कंटेंट आप पढ़ रहे हैं उसके बेसिक्स तक, क्योंकि क्वेश्चंस वहां से भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है। छोटी सी चीज़ इन्वॉल्व कर देगा बेस वाली तो पूरा क्वेश्चन चला जाएगा आपका, वन बाई फोर्थ गया खत्म, ठीक है। तो जो 10 मार्क्स हैं उनके लिए आपको ये चीज़ें प्रिपरेशन करनी है। इसके बाद आपको क्या करना है भाई, इसके बाद आपको एनसीईआरटी एग्जाम्पलर जरूर से प्रैक्टिस करें, ठीक है, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर जरूर से प्रैक्टिस करें। ये करने के बाद, ठीक है, ये करने के बाद अब कुछ बच्चे बार बार बोल रहे हैं भैया कि जो हमारे प्रीवियस पीवाईक्यूज आते थे, प्रीवियस क्वेश्चन आते थे पीछे पिछले साल, वो तो सारे हमारे ऐसे आते थे कि भाई सब्जेक्टिव है, हमें परफॉर्म करना था, अब हम कहाँ से प्रीवियस ईयर ले, अभी तो एक बार भी ऑब्जेक्टिव नहीं है अपने पास। तो तुम्हें टेंशन लेने वाली बात नहीं भाई, ये तुम्हारे लिए अभी भी सफिशिएंट है और यही आपको करने भी हैं अभी, ऐसा नहीं कि इन्हें छोड़ दोगे, उनसे ही क्वेश्चंस पिक होंगे। ऑब्जेक्टिव का क्या मतलब है यार, जो न्यूमेरिकल आते थे पहले वही होंगे, बस एक करेक्ट ऑप्शन होगा, तीन ठो और वो अलग से बना के आपको उसे में दे देंगे, वही तो है एमसीक्यू, और, और क्या है, अलग से कुछ तो आएगा नहीं। तो ये काम आपको करना है। अब इसके बाद, ठीक है, अब इसके बाद ध्यान से समझो, जब रिवीजन करोगे तो आपको चीज़ें क्या-क्या प्रैक्टिस करनी है। देखो कुछ मटेरियल्स आपको ऑनलाइन मिल जाएंगे, ठीक है, कुछ हम भी प्रोवाइड ट्राई करेंगे कि धीरे-धीरे आपको चीज़ें प्रोवाइड कर दें। अगर नहीं मिलते हैं तो आप टेलीग्राम पे चेक कर लेना, काफ़ी सारी चीज़ें जगह हर जगह मिल जाती हैं मोस्टली, ठीक है। यहाँ ये मटेरियल जरूर ट्राई कर लेना, रेजोनेंस हो गया या फिर एल एन के, ठीक है, कुछ अगर आपको मिल जाते हैं मॉड्यूल्स तो उनको ज़रूर आप ट्राई कर लो, ये शायद मिल जाएंगे आपको टेलीग्राम पे। मैं गारंटी नहीं दे रहा हूँ कि मैं दूंगा, मैं ये बोला हूँ टेलीग्राम पे आप चेक कर लेना, मोस्टली कुछ बच्चों के पास होता है, अगर वो शेयर कर देते हैं किसके लिए, टेंथ के लिए, ठीक है। इलेवन ट्वेल्थ वाला मत उठा लेना, टेंथ वाली चीज़ें अगर मिल जाती हैं आपको तो वो कर लोगे, बस बेस्ट हुआ, ठीक है। आप समझ जाओ बेस्ट हो, पूरी तैयारी तुम्हारी हो चुकी है। इतना काम तुम्हें करना है कब, जब तुम्हें तैयारी करनी है, दो महीने की तैयारी उसके बीच में, ठीक है। इसके अलावा कुछ नहीं। अगर ऑनलाइन तुम्हें कोई मिल जाता है पैटर्न, पेपर पैटर्न पे एमसीक्यूज में चीज़ें मिल जाती हैं तो आप उनको ज़रूर ले लो। प्रैक्टिस ज़्यादा करो, ये मैं बार बार बोल रहा हूँ, प्रैक्टिस ज़्यादा करना है, पढ़ने से ज़्यादा ध्यान किस पे रखना है, प्रैक्टिस पे, स्टार्टिंग से ही, ठीक है। इसके बाद भाई लास्ट महीने में जो आपको चीज़ें करनी है, पहली चीज़ आपने जो चीज़ें पढ़ी थी तो आपने कुछ चीज़ों को हाईलाइट किया होगा स्टार्टिंग में ही, हाईलाइट्स पे मेन फोकस रहेगा, मेन फोकस रहेगा हाईलाइट्स पे अपने, ठीक है। इसके बाद दूसरी, आप कुछ अभी से कंटेंट्स को फाइंड आउट करते रहो। जैसे आप पहली बार जब जो प्रॉब्लम्स लगाओगे, ठीक है, पहली बार जो प्रॉब्लम्स तुम लगा रहे हो, कुछ प्रॉब्लम होगी ऐसे जहां तुम क्या होगे, स्टक करोगे, उन प्रॉब्लम को क्या करना, स्टार करके रख लेना। जिन प्रॉब्लम्स पे अभी तुम फंसने वाले हो, जो ये दो महीने की प्रिपरेशन करोगे, उनमें जब एक बार में तुमसे नई चीज़ें लगी, ताकि तुम्हें मान लो सॉल्यूशन देख के तुमने सीखा उसको, उसको वहीं स्टार करोगे, क्या करोगे, स्टार करोगे। ये स्टार वाले प्रॉब्लम्स आपको क्या करना है, लास्ट मंथ में सॉल्व करने हैं इस स्टार वाले प्रॉब्लम को। यही आपको क्या कराएगा, कॉन्सेप्ट क्लियर कराएगा। जो चीज़ें तुम लैक कर रहे हो, जो चीज़ें गलतियां, देखो एग्जाम में हमें पीछे कौन करता है, गलतियां करती हैं हमेशा। इस बात का ध्यान रखना कि आपको कोई भी गलती आपसे हो उसको पहले अच्छे से स्पेशल ट्रीटमेंट दो ताकि वो दूर हो जाए तुमसे, ठीक है। उसकी स्पेशल ट्रीटमेंट करनी है गलतियों की लास्ट मंथ के पहले ही, ठीक है। तो ये काम करते रहो और लास्ट मंथ में भी प्रैक्टिस हार्ड, ठीक है, प्रैक्टिस हार्ड, ये वाली चीज़ें आपको माइंड में रखनी है। क्या क्या, किस टाइप के क्वेश्चंस पे ज़्यादा ध्यान देना है, असर्शन वालों पे भी ध्यान देना है आपको, जो असर्शन एंड रीजनिंग वाले प्रॉब्लम्स आते हैं ये भी आपसे पैटर्न देखो पूछा जा सकता है। प्लस केस बेस्ड प्रॉब्लम पे ज़्यादा ध्यान दें, ठीक है, केस बेस्ड प्रॉब्लम्स पे ज़्यादा ध्यान देना है आपको। प्लस इसके बाद एग्जाम्पलर पूरी खत्म होनी चाहिए लास्ट मंथ में आपकी, प्लस पी वाई क्यूज, इतना अगर कर लेते हो बाबू तो आप समझ जाओ बोर्ड में फोड़ने वाले हो। बस इतनी चीज़ें आप अगर कर ले जाते हो तो, तो यही आपको करना भी है। बस इतनी चीज़ों पे फोकस कर लो और चीज़ें अच्छे से परफॉर्म करो, ठीक है। ये अब लास्ट महीने में ऐसा नहीं कि फिर से एनसीईआरटी लिए पढ़ने बैठ गए। हाईलाइट्स इन द सेंस जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जिनको हाईलाइट करके रखे हो, बस उनको ही तुम्हें करना है। क्लियर है? तो हाईलाइट्स पे ज़्यादा ध्यान दे। इसके बाद जिस प्रॉब्लम्स पे तुम स्टक हुए थे, फंसे थे पहली बार तैयारी करते हुए, उनको लास्ट मंथ में अच्छे से करना है, जो उसमें गलतियां तुम किए थे उसको सुधारना है। क्लियर? इसके बाद प्रैक्टिस कैसे करनी है, किन किन प्रॉब्लम्स पे ज़्यादा ध्यान देना है, असर्शन एंड रीजनिंग वालों पे, केस बेस्ड वाले प्रॉब्लम्स पे ज़्यादा ध्यान देना है, एग्जाम्पलर पे ज़्यादा ध्यान देना है। बस इसके बाद कहानी हो गई है ख़त्म भाई। अब थोड़ा सा प्रमोशन पे आ जाते हैं, ठीक है। थोड़ी सी बात अब प्रमोशन की कर लेते हैं, जो बच्चे NTSE की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए, और आप अगर बोर्ड की भी कर रहे हो तो यहाँ बोर्ड के लिए भी आपकी हेल्पफुल चीज़ें मिलने वाली है। क्या क्या आप देखो यहाँ पे टेस्ट में क्या क्या चीज़ें मिल रही हैं आपको, मैट प्लस सेट दोनों के लिए आपको चीज़ें मिल रही हैं, प्रॉब्लम्स दोनों के लिए टेस्ट होंगे आपके। तो ये टेस्ट मेन जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मेरी कहने का मतलब क्या है कि ये कैसे होंगे, एमसीक्यूज बेस्ड। तो ये आपके लिए बेस्ट फैक्टर है कि एमसीक्यूज होने वाले हैं, आपको अभी से हैबिट लगेगी, ठीक है, हैबिट लगेगी तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। अगर आप मैट वाला पार्ट नहीं करना चाहते हो, मैट वाला पार्ट वो कर दो, स्किप कर दो। जब हम रिवीजन करेंगे तो उसमें अलग से सेट का भी मैं कुछ प्रॉब्लम्स दूंगा आपको, ठीक है। मैंने सेट के लिए भी स्पेशली प्रॉब्लम्स दिया है, मैं कल तक प्रोवाइड कर दूंगा, संडे तक, तो आप उसको जरूर देख लें एक बार, वो हेल्प जरूर करेगा आपके लिए, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे एक वीडियो, वहाँ पे मैं बेस्ट प्रॉब्लम्स दिया हूँ, वो नाइन्थ प्लस टेंथ है। बस आपको क्या करना है, वहाँ पे टेंथ वाले प्रॉब्लम्स को अच्छे से प्रैक्टिस अगर कर लेते हो तो तुम्हारा बेड़ा पार है, ठीक है, तुम पार हो, अच्छे से बोर्ड में फोड़ने वाले हो, बस उसके ऊपर ध्यान देना है आपको। क्लियर? इसमें बाकी आपको पर्सनल मेंटरिंग भी मिल रही है, पर्सनल मेंटरिंग आपको गाइडेंस भी करते रहेंगे भाई, बीच बीच में आपको कहाँ चीज़ें लैक कर रहे हो आप, क्या चीज़ें एक्स्ट्रा करनी है, कहाँ से मटेरियल्स लगाने हैं, क्या क्या चीज़ें, प्लस जूम मीटिंग्स भी आपकी इसमें होती रहती हैं गाइडेंस के लिए। क्लियर है? तो ये सारी चीज़ें आपको बोर्ड तक चलेंगी, बोर्ड तक हेल्प करेंगी। तो आई होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी, क्या प्लान होना चाहिए आपको, क्या क्या चीज़ें आप लगाओ। बस इतनी चीज़ें थी Term-1 से रिलेटेड, और टेंशन नहीं लो, लास्ट में हम रिवीजन प्रैक्टिस दोनों करेंगे। हम आपके लिए प्रॉब्लम्स भी कलेक्ट कर रहे हैं धीरे धीरे, ठीक है, धीरे धीरे ही चढ़ेंगे, क्योंकि एक बार अगर सीढ़ी पे चढ़ने जाओगे तो गिर जाओगे, धीरे धीरे चढ़ोगे तो अच्छे मैनर में चढ़ोगे और सेफ मैनर में भी चढ़ पाओगे। तो इसलिए धीरे धीरे हम लोग चढ़ने की कोशिश कर रहे हैं और अच्छे से फाइनल स्टेज तक जाएंगे भी, ठीक है। तो आई होप आपको चीज़ें समझ में आ गई होगी। अगर कोई चीज़ रह गई होगी, कोई चीज़ पूछनी होगी तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you so much and love you all family.